नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर परशांत मोरे और आपका स्वागत है डॉक्टर मोरेज हेल्टीप चानल पे तो दोस्तों पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि जो भारत बायोटेक ने है अपनी जो वैक्षिन और कोएक्षिन इसके इंटरडर्मल ट्राइल्स के लिए एप्रोल मांगा है तो इसको गवर्मेंट पैनल से एप्रोल मिल चुका है कि इंटरडर्मल ट्राइल्स अभी ए कर सकते हैं उसके लिए दो कंडिशन उन्होंने रखी है जिन लोगों में यह इंट्रडर्मल ट्राइज करेंगे वैक्सिन की उन लोगों को छे मैने तक फॉलो करना है मतलब उनको क्लिनिकली देखना है और उनके जो एंटिबॉडी टाइटर्स रहते हैं तब जो ब्लड पिछले वीडियो में इसके बारे में बात कि को हैक्स इनके जो इंट्रमस्कुलर डोस डिये जाते है उसमें डोच जादा लगता है और तीब दी जाती है मतलब स्कीन को यह perpendicular रहती और deep दी जाती है इसमें ज़्यादा डोस लगता है intradermal जो है इसके जो trials करने वाल है इसका फाइदा यह है कि इसमें कम डोस लगेगा मतलब जो vaccine की मातरा रहेगी वो कम लगेगी और यह skin के उपरी इससे में दिया जाएगा मतलब epidermis और dermis तो यह dermis में दिया जाएगा intradermal injection में यह फाइदा होता है कि इसमें जो है antibody response यह अच्छा देखने को मिलता है अगर इसके जो trials है intradermal के यह successful रहेंगे तो जो dose है उसका जो requirement है कम होगी और कम dose में ही ज़्यादा लोगों को यह vaccine दी जा सकती है इसके वज़से vaccine की किमत भी कम हो जाएगी और जैसे vaccine production को समय लएगा तो जितनी vaccine है उसमें से ज़्यादा लोगों को कवर किया जा सकेगा तो दोस्तो इसके अलावा आपके मन में कोई शंका या सवाल है तो आप नीचे comment box में पूछ सकते हैं धन्यवाद अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को like और share कीजे ताकि मुझे और ऐसे वीडियो बनाने के लिए motivation मिलता रहे और चानल डॉक्टर मोरेज हील टिप्स को सब्सक्राइब कीजे वीडियो को share कीजे और bell icon पर click करके all page set करना ना भूले धन्यवाद